बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं भाई आप लोग? रटना नहीं है, समझना है। ये रही हमारे पास Sindh text book board physics matric, इसका लेक्चर 4 जो है इसके ऊपर हम आ गए हैं। क्या है ये? Scientific method, the most confusing one, scientific method. Copy pencil ले लीजिए, लेक्चर को नोट करना है और मुस्कुराते रहना। अब इसके अंदर ख़ास बात क्या है, आगे बढ़ने से पहले कमेंट्स के हवाले से बात कर दूं। माशाअल्लाह बायो के हवाले से भी कमेंट्स आ रहे हैं, केमिस्ट्री के हवाले से भी कमेंट आ रहे हैं, फिर केमिस्ट्री 9th की केमिस्ट्री, फिर फर्स्ट ईयर की केमिस्ट्री, फिर फिज़िक्स के हवाले से भी, फिर मैथ्स के हवाले से भी। अब वो ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब मैं सोच रहा हूँ ये फ़िज़िक्स को जो है ना थोड़ा सा मैट्रिक की फ़िज़िक्स को देख लिया जाए। दूसरे जो आप लोगों के इश्यूज़ हैं ना, जैसे 9th की केमिस्ट्री है, फर्स्ट ईयर की केमिस्ट्री है, वो आप कमेंट्स में बता दें तो वो रैंडम वीडियोज़ में मैं जो है वो कवर करवा दूंगा। या मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वो मैंने कई दफ़ा दिया हुआ भी है, आप मुझसे राब्ता कर लिया करें। कहीं कोई इशू हो, कोई प्रॉब्लम हो, समझ में कोई चीज़ ना आ रही हो, पिक बना के भेज देंगे, सर इसका मसला हल कर दें, इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे वो कर देंगे। अब ये फ़िज़िक्स का एक मामला निमट जाए। मेरी अब एग्ज़ाम जो है अप्रैल तक हों मैट्रिक के, तो मैथ्स और फिज़िक्स कुछ तो इसके चैप्टर्स हो जाएं, ये मेरी विश है कि मैं कर लूँ। ठीक है भाई, तो इसको चलने देते हैं मैं फ़िज़िक्स को जो है ना। अब SCIENTIFIC METHOD की तरफ आ जाते हैं। मेथड का मतलब क्या है? मेथड वर्ड का मतलब है तरीका। मैं हमेशा आपको यही बताता हूँ कि वर्ड्स मीनिंग पर गौर किया करें आप, अल्फाजों का मतलब क्या है। मेथड का मतलब है तरीका, SCIENTIFIC मतलब साइंसी तरीका। अब इस तरीके से होगा क्या, अगर आपको रेसिपी मिल जाए बिरयानी की रेसिपी मिल जाए तो क्या करेंगे आप, क्या होगा उससे? बिरयानी बना सकते हैं ना। रेसिपी क्या है? रेसिपी भी एक मेथड है। उसमें क्या बताया जा रहा है आपको? ये बताया जा रहा है कि बिरयानी आप कैसे बना सकते हैं, ये ये इंग्रेडिएंट हैं, ले आइए, इस हिसाब से मिला दीजिए, इतने इतने टाइम पे पका लीजिए और बिरयानी आपकी इतनी तैयार हो जाएगी। ये रेसिपी होती है। तो मेथड, अगर मैं रेसिपी वर्ड हटा दूं, मैं बोलूँ कि ये मेथड है बिरयानी बनाने का, तो वो भी सही है। समझ आ रही है बात आपको? तो मेथड का मतलब पहली बात ये एक तरीका है। अब रेसिपी भी एक तरीका था, तो उससे आप क्या कर रहे थे? बिरयानी बना रहे थे। SCIENTIFIC METHOD भी एक तरीका है। अब इससे बिरयानी तो नहीं बनेगी, इससे क्या होगा? प्रॉब्लम सॉल्व होगी।
प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है ये, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है। कौन सा? जिसमें आपके पास कोई फिनोमिना होता है। फिनोमिनन, इस वर्ड को मैंने बहुत एक्सप्लेन किया है पहले भी, पिछली वीडियोस में भी। फिनोमिनन्स का मतलब क्या? मजहर, या आसान लफ्ज़ों में इसको अगर मैं बोलूँ तो नेचुरल हैपनिंग्स, कुदरती तौर पर कोई चीज़ हो रही हो, नेचुरल हैपनिंग, कुदरती तौर पर कोई चीज़ हो रही हो, उसको फिनोमिना कहते हैं। तो साइंस की दुनिया में बिरयानी बनाने के मसले नहीं होते, बल्कि क्या होता है, कुदरती तौर पर वो ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं कि भाई ये एक मसला चल रहा है, एक चीज़ है जो कि हमें समझ में नहीं आ रही, क्या है। इस फिनोमिनन को और बता दूं, मजहर या इजहार इसके वर्ड्स मीनिंग है ऐसी चीज़ जो कि नेचुरली हो रही है, नेचुरल हैपनिंग्स, जिसका आपके पास कोई रीज़न नहीं है, वाई, नो रीज़न, ये क्यों हो रही है, नो रीज़न वाई, कोई वजह आपको पता ही नहीं है उसके हवाले से। जैसे पहले वक्तों में सूरज का निकलना, चांद का निकलना, हवा का चलना, बारिश का होना, ये नेचुरल हैपनिंग्स है ना, सबको फिनोमिना कहा जाता है। तो इस वर्ड को ज़रा समझिए। तो साइंस के लिए ये एक मसला है और इसका हल निकालना चाहिए। और इसका हल कौन निकालेगा? SCIENTIFIC METHOD निकालेगा। साइंस ने बोला है कि जो भी फिनोमिनन्स हैं, नेचुरल हैपनिंग्स हैं, कुदरती तौर पर होने वाली चीज़ें हैं, वाक़यात हैं, वो आपको समझ में नहीं आ रहे तो आप इस तरीके पर अमल कर लीजिए। इसके कुछ स्टेप्स हैं, उन स्टेप्स पर अमल कर लीजिए। स्टेप नंबर 1 2 3 4 5 6, तो आप किसी हद तक उस मसले का हल निकाल लेंगे। समझ में आ गई बात? अब इसमें फ़िज़िक्स में हमारे पास बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन मैं फ़िज़िक्स से एग्जाम्पल नहीं लूँगा, बायो से एक एग्जाम्पल लूँगा। बड़ी ही आसान है, बहुत अच्छी, मैं आपको बताता हूँ, अभी मिटा दूँ इसको। तो SCIENTIFIC METHOD क्या है? तरीका है। इस तरीके से आप क्या कर रहे हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है। इसके स्टेप्स पर अगर आप अमल करेंगे तो वो जो फिनोमेना है वो फिनोमेना नहीं रहेगा, आपको उसका पता लग जाएगा कि उसके पीछे वजूहात क्या है, किस वजह से वो हो रहा है। अब एक मसले की तरफ चलते हैं। बायोलॉजी भी क्योंकि साइंस में ही आती है तो इसका एक इशू डिस्कस कर लेते हैं। मलेरिया। मलेरिया अभी तो बच्चों बच्चों को पता है कि मलेरिया जो है वो मॉस्किटो के काटने की वजह से हो जाता है।
मच्छर काट लेता है तो उस वजह से मलेरिया हो जाता है, एक क्या है, डिजीज़ है, और इसमें क्या है, बंदा बीमार हो जाता है। लेकिन आप टैबलेट ले लीजिए, आपका मलेरिया का बुखार उतर जाएगा। अभी ये बड़ा ही आसान है, लेकिन 200-300 साल पहले ये मलेरिया का जो बुखार था ये किसी को नहीं पता था। हज़ारों लोग इस मलेरिया से मर जाते थे, हज़ारों लोग मर जाते थे और उनको समझ में नहीं आता था कि ये है क्या। अब देखें ये भी क्या है, ये मलेरिया भी क्या है, फिनोमिना, कुदरती तौर पे चीज़ हो रही है ना भाई। ये लोगों को बुखार हो रहा है, दूसरे को बुखार हो रहा है, तीसरे को बुखार हो रहा है, तो क्या है ये नेचुरल हैपनिंग है, कुदरती तौर पे एक चीज़ हो रही है, तो ये क्या है, फिनोमिना। अब SCIENTIFIC METHOD को अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो फिर इस मसले का हल निकाल लेंगे। अब स्टेप्स की तरफ चलते हैं, बातें तो काफ़ी हो गई। तो प्रॉब्लम है एक जगह के ऊपर, क्या है भाई, एक जगह पे प्रॉब्लम है, कौन सी साइट है, गांव ले लेते हैं, एक विलेज ले लेते हैं, ठीक है, एक विलेज ले लेते हैं, वहाँ पर लोग बीमार हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, टेम्परेचर हो रहा है, लोग बीमार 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 बीमार, एक के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, समझ में नहीं आ रहा, एकदम टेम्परेचर शूट करता है और उसके बाद वो कुछ टाइम तक के लिए जीता है, फिर वो बंदा मर जाता है। डॉक्टर्स बड़ी कोशिश कर रहे हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा ये इतना शदीद बुखार, इतनी सर्दी, इसके पीछे मामलात क्या हैं। फिर ये है कि ये बढ़ ही रहा है, दूसरों को भी हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है। अब यहाँ पर SCIENTIFIC METHOD ने बोला स्टेप नंबर 1 पे अमल करें आप पहले। स्टेप नंबर 1 कौन सा है? स्टेप नंबर 1 जिसको ऑब्जर्वेशन कहते हैं। अच्छा, ऑब्जर्वेशन जो है स्टेप नंबर 1 नहीं है, हमारी इंग्लिश भी थोड़ी सी वीक है ना। स्टेप नंबर 1 है ऑब्जर्व। ऑब्जर्व को उर्दू में कहते हैं मुशाहिदा करना, मुशाहिदा करना। और जब आप किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, मुशाहिदा कर रहे होते हैं, उस पर गौर कर रहे होते हैं, गौर कर रहे होते हैं, तो आपको क्या मिलती है? कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है, आपको मालूमात मिलती है कुछ। ठीक हो गया भाई। जब भी आप ऑब्जर्व करते हैं, गौर करते हैं किसी वाक़ये के ऊपर, किसी नेचुरल हैपनिंग के ऊपर, किसी फिनोमिनन के ऊपर, तो आपको क्या मिलती है? कुछ मालूमात मिलती हैं, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन गैदर होती है। अच्छा, ये ऑब्जर्वेशन, ये ऑब्जर्व जो आप कर रहे हैं, ये किसकी मदद से कर रहे हैं? अपने 5 सेंसेस की मदद से कर रहे हैं। जो अल्लाह ताला ने 5 सेंसेस आपको दिए हैं, कौन कौन से? देखना सबसे पहले तो सी, और उसके बाद हियर सुनना, टच छूना, स्किन, टेस्ट चखना, और क्या है, स्मेल सूंघना। आंखें, कान, नाक, ज़बान और आपकी स्किन, ये पांच चीज़ें आपके पास ऐसी हैं जिसकी मदद से आप ऑब्ज़र्व करते हैं किसी नेचुरल फिनोमेना को, और उसके नतीजे में आपको क्या मिलती है, इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ये जो उस गांव के अंदर लोग बीमार हो रहे थे बहुत ज़्यादा, और दुनिया में बहुत ज़्यादा जगहों पे ये मसला रिपोर्ट हो रहा था इसी तरह की, तो ये आपकी ऑब्जर्वेशन उसी वक्त शुरू हो गई। आपने दुनिया भर में जाके देखा मुख्तलिफ़ जगहों पर, आप इसी विलेज को लेते हैं पहले, यहाँ पर लोग बीमार हो रहे हैं, आपने स्टेप नंबर 1 ऑब्ज़र्व या ऑब्जर्वेशन शुरू कर दिया। आपने जब शुरू किया तो आपको इन्फॉर्मेशन मिली। किस किस्म की इन्फॉर्मेशन मिली? कुछ चीज़ों की इन्फॉर्मेशन मिली। यहाँ मैं बताता हूँ वो क्या है, ये मिटा दूँ। आपको जो इन्फॉर्मेशन मिली वो क्या मिली? जिस जगह पर लोग बीमार हो रहे हैं वहाँ पर कचरा बहुत है, ट्रैश, स्टैगनेंट वाटर है, खड़ा पानी है, स्टैगनेंट डर्टी वाटर, पानी जो एक जगह पर गंदा जमा हो जाता है ना वो है, ठीक है, और सफाई का कोई इंतज़ाम नहीं है, डर्ट बहुत ज़्यादा है, हाइजीन नहीं है, सफाई सुथराई का ध्यान नहीं रखा जाता। एक तो ये चीज़ आपने उस गांव में महसूस की, गंदगी बहुत है, स्टैगनेंट डर्टी वाटर है, खड़ा पानी है, और वहाँ पर अच्छा। दूसरी चीज़ आपने क्या नोट की? मॉस्किटोज, मच्छर बहुत ज़्यादा हैं, मच्छर बहुत ज़्यादा हैं वहाँ पर। ये चीज़ आपने ऑब्ज़र्व की। ये सारी इंफॉर्मेशन जब आपने ऑब्ज़र्व की और फिर आपने कंपेयर किया सिटी को, शहर की एक जगह को, वहाँ पर इन सब चीज़ों को छोड़ के सफाई भी थी, गंदगी नहीं थी, कचरा नहीं था, कोई गंदा पानी खड़ा हुआ नहीं था, मॉस्किटोज़ वगैरह भी नहीं थे, प्रॉपर हाइजीन, हाइजीन मतलब नहाना धोना अपने टाइम पे होता था। आपके जहन में पहली बात तो यही आई होगी कि यकीनन इसका गंदगी का, स्टेगनेंट वाटर का कोई ताल्लुक इस बीमारी से है। और ख़ास तौर पे आपने मॉस्किटोज़ को देखा क्योंकि मॉस्किटोज़ जो है वो गंदगी में होते हैं। अब अगला स्टेप, ये आपकी ऑब्जर्वेशन थी। अब अगला स्टेप आपने क्या किया, ये आपकी ऑब्जर्वेशन हो गई। अब मैं इसको मिटाता हूँ। तो स्टेप नंबर 1 ऑब्जर्वेशन निमट गया।
जहाँ पर लोग बीमार हो रहे हैं वहाँ पर क्या है, गंदगी है, कीचड़ है, नहाने का अच्छा इंतज़ाम नहीं है, मच्छर बहुत ज़्यादा हैं, ये ऑब्जर्वेशन। स्टेप नंबर 2 पे हमारे पास हाइपोथेसिस आ जाता है। हाइपोथेसिस, इसका मतलब होता है मफरूज़ा। मफरूज़ा मतलब कोई चीज़ फ़र्ज़ कर लेना, कोई चीज़ फ़र्ज़ कर लेना। जैसे फ़र्ज़ कर लीजिए भाई कि ये होगा, अब उसकी ये not real, ये not real, ये हकीकत नहीं होता। मफरूज़ा, जो चीज़ आपने फ़र्ज़ की है not real, वो कुछ हकीकत नहीं है, वो क्या है, आइडिया है सिर्फ आपका, आपका एक ख्याल है, आपका एक आइडिया है। अच्छा, ये जो आपने आइडिया कायम किया, ये जो चीज़ आपने फ़र्ज़ की, या आपने जो हाइपोथेसिस कायम किया, ये क्या है इस सिनेरियो में? अब हाइपोथेसिस एक नहीं होता, कई होते हैं। अब ये हाइपोथेसिस जो आप कायम कर रहे हैं, जो आप फ़र्ज़ कर रहे हैं, जो आप अपना एक आइडिया दे रहे हैं, वो किस बेस के ऊपर दे रहे हैं? स्टेप नंबर 1 की बेस। देखिए, स्टेप नंबर 1 जब तक नहीं होगा स्टेप नंबर 2 नहीं हो सकता। स्टेप का मतलब कदम निकालना। मैं आपसे कहता हूँ पहले चलिए, तो आप स्टेप नंबर 1 उठाएंगे ना, या आप डायरेक्ट स्टेप नंबर 2 पे आ जाएंगे? ऐसा तो नहीं हो सकता, नामुमकिन है। तो बात को ज़रा समझिएगा, स्टेप नंबर 1 पहले होगा, स्टेप नंबर 2 बाद में होगा। हाइपोथेसिस आपने फ़र्ज़ कर लिया, अब क्या, अब आप जो चीज़ फ़र्ज़ कर रहा हूँ, क्लीनलीनेस, सफाई और मॉस्किटोज, आपने आइडिया लगाया सिटी और इस विलेज को देख के क्या कि हो ना हो इस गंदगी, कीचड़, खड़ा पानी जो है ये, और लोग जो सफाई का ध्यान नहीं रखते ये, और मॉस्किटोज़ की यहाँ बहुत बहुतात है, ढेरों ढेर मॉस्किटोज़ हैं यहाँ पर, तो ये ही इनमें से कोई वजह है, इनमें से ही कोई वजह है, ये आपका ख्याल हो गया। अब देखें, एक हाइपोथेसिस आपका ये है, अब हाइपोथेसिस आगे रिफाइन होगा, मतलब इसी एक हाइपोथेसिस में आप बेहतरी लेके आएंगे। सफाई वगैरह, क्लीनलीनेस, ये वो, इन सब का ताल्लुक जो है ना जाके इससे जुड़ जाता है, मॉस्किटोज से। वजह क्या है? क्योंकि ये क्या करता है, सक करता है ब्लड को। अब आपने आइडिया लगाया, अब देखें हाइपोथेसिस एक नहीं होता, हाइपोथेसिस कई होते हैं, आप अपने ही ख्याल को रिफाइन कर रहे होते हैं और बेहतर बना रहे होते हैं। आप ये सफाई सुथराई वगैरह इसको साइड में रख के इस मॉस्किटो को ले आते हैं, क्योंकि गंदगी, खड़ा पानी, इन सब का इससे ताल्लुक है। और इसका इंसान से कैसे ताल्लुक है कि ये सक करता है ब्लड को इंसान के, और जब ब्लड करता है, ये ब्लड को सक करता है, तो यकीनन कुछ तो इसके पास से ट्रांसफ़र होता होगा ब्लड में, मॉस्किटो से कुछ तो जो है वो ट्रांसफ़र होता होगा किसमें, ब्लड में।
अब आपने एक और हाइपोथेसिस कायम करा, फिर एक आइडिया लगाया आपने, बोला गंदगी, खड़ा पानी, ये वो मॉस्किटो, इनमें से आपने बोला ये है टारगेट, हो ना हो मॉस्किटो का कोई, क्योंकि इसका डायरेक्ट इफेक्ट जो है वो इंसान के ब्लड से हो रहा है। बाकी गंदगी वगैरह, गंदे पानी का इनका ताल्लुक जो है वो इंसान के ब्लड से डायरेक्टली नहीं हो रहा, मॉस्किटो का ताल्लुक डायरेक्टली ब्लड से हो रहा है, खून से हो रहा है। तो आपने बोला इसको ज़रा पकड़ लेते हैं। फिर आपने हाइपोथेसिस कायम किया कि इस बीमारी के पीछे मॉस्किटो का कहीं ना कहीं हाथ ज़रूर है। ये देखें, फिर आपका ख्याल आया, ठीक है। अब आगे चलते हैं, और जब आपने ये सब कुछ देख लिया तो अब स्टेप नंबर 3 की तरफ चलते हैं, जिसको हम कहते हैं एक्सपेरिमेंट्स। अभी तक बातें हो रही थी, अब बातें नहीं होंगी, अब काम होगा। आपने एक पेशेंट को लिया और मॉस्किटोज बहुत सारे पकड़ लिए, ठीक है, पेशेंट को लिया और मॉस्किटोज बहुत सारे पकड़ लिए। पेशेंट का ब्लड चेक किया माइक्रोस्कोप के ज़रिए और मॉस्किटोज का सैलिवा लिया, बहुत सारे मॉस्किटोज के सैंपल पकड़े और उनके सैलिवा में चेक किया। अब मॉस्किटो मेल भी होते हैं, फीमेल भी होते हैं। तो अब फिर पेशेंट के ब्लड में आपको जो है एक जर्म नजर आया, जर्म नजर आया, जरासीम नजर आया आपको, ठीक है, मिनी क्रिएचर्स नजर आया आपको, छोटी छोटी अल्लाह ताला की मखलूकात आपको इसके ब्लड में नजर आई जो कि सारी एक जैसी ही थी। आपने अब क्या आइडिया कायम किया एक्सपेरिमेंट में कि ये ब्लड में जो छोटे छोटे से जर्म घूम रहे हैं, जो सारे एक ही जैसे हैं, जो बढ़ते ही चले जा रहे हैं इस ब्लड के अंदर, यहाँ से चेक करें कि यहाँ है सलीवा में, थूक में मॉस्किटो के, तो फीमेल मॉस्किटो के मेल के सलीवा को भी चेक किया और फीमेल मॉस्किटोज के सलीवा को भी चेक किया, तो फीमेल मॉस्किटो के सलीवा में भी ये जर्म नज़र आ गया, ये जर्म नज़र आ गया। मैच हो गई कहानी। आपने आइडिया क्या लगाया था? हाइपोथेसिस। अभी देखें हाइपोथेसिस बार बार रिफाइन होगा, इसमें मज़ीद बेहतरी आएगी। पहले आपने गंदगी का आइडिया लगाया कि उसकी वजह से बीमारी हो रही है, फिर आपने मॉस्किटो का आइडिया लगाया कि उसकी वजह से बीमारी हो रही है, फिर आपने एक्सपेरिमेंट्स जो किए और अब आपको ये जर्म जो नज़र आया, इसका नाम आपने रख दिया प्लाज्मोडियम।
प्लाज्मोडियम इस जर्म का नाम रख दिया। अब आप यहीं पर नहीं रुके, अब आपने पेशेंट के ब्लड को तो चेक किया, वो लोग जो सेहतमंद थे उनके ब्लड के भी सैंपल लिए और उनके ब्लड को भी चेक किया, तो कहीं पे भी ऐसा कोई जर्म नज़र नहीं आया। बात समझ आई? तो अब भी ये तो अभी बात होगी ना, अभी तो इसमें मज़ीद काम होना बाकी है, ठीक है। अब भी ये जो अब एक और रिफाइंड हाइपोथेसिस आएगा, तीसरा हाइपोथेसिस जो पहले दो से मज़ीद बेहतर है, वो क्या हाइपोथेसिस, क्या आइडिया, क्या हो ना हो, Plasmodium is the cause of malaria, कि प्लाज्मोडियम जो है वो मलेरिया की वजह है, ये जो जर्म है ये मलेरिया की वजह है। ठीक हो गया भाई, तो एक्सपेरिमेंट्स हो गए। अब ये एक्सपेरिमेंट्स मज़ीद होना बाकी है, मिटा दूं इसको। तीसरा स्टेप भी हो गया, एक्सपेरिमेंट से आपको नतीजे भी निकल गए। अब आप एक्सपेरिमेंट्स और करते रहे करते रहे करते रहे, ह्यूमन बॉडी को आपने अंदर से चेक किया, अंदर से चेक किया, तो आपने देखा कि ये जर्म जो है ब्लड से जाके इंसान के लीवर को इन्फेक्ट कर रहे हैं और उसकी वजह से ये टेम्परेचर हो रहा है। ठीक है, आपने मज़ीद तहकीक की और उसके बाद ही आपको पता लगा एक्सपेरिमेंट्स की वजह। अब क्या हुआ कि ये बात आपने दूसरे लोगों को बताई कि यार ये प्लाज्मोडियम जो जर्म है जो मैंने डिस्कवर किया है, इसकी ये वजह है इसकी बीमारी की। इसकी बेस के ऊपर अब आपने बहुत सारे तजुर्बात किए दुनिया में कई जगह पे जाके, और उसके बाद फाइनली आपने थ्योरी दी। थ्योरी क्या है? स्टेटमेंट। कौन सा स्टेटमेंट है? यही हाइपोथेसिस है भाई जी। ये थ्योरी में जो उसने बात बोली, थ्योरी क्या कहते हैं? थ्योरी का मतलब किसी की कही हुई बात, किसी का स्टेटमेंट, किसी का बयान। अब ये जो साइंटिस्ट, जो बायोलॉजिस्ट इस पे काम कर रहा था, वो क्या बोलेगा? जो हाइपोथेसिस उसने तीसरा रिफाइंड हाइपोथेसिस जो बनाया था कि Plasmodium is the cause of malaria, इसी को वो बोलेगा थ्योरी की शक्ल में। समझ में आ गई बात? क्योंकि इसने बारहा और मज़ीद तहकीक कर ली, और मज़ीद तहकीक कर ली, और मज़ीद तहकीक कर ली, कई जगहों पर जाके इसने खुद से इस सब चीज़ों को देख लिया, तो हर जगह पे इसको यही चीज़ नज़र आई। तो इसने थ्योरी दी कि Plasmodium is the cause of malaria. आप ज़रा गौर कीजिएगा, थ्योरी के ऊपर जो इसका स्टेटमेंट है, बयान है, कितनी वैलिड है। कोई किसी की कही हुई बात को थ्योरी का दर्जा ऐसे नहीं मिलता।
इसने इतने एक्सपेरिमेंट्स किए, मुल्कों मुल्कों जाके जगह जगह देख के, और फाइनली इसने बोला सब जगह से मुतमईन हो गया हूँ, हो ना हो, बस अब तो कोई डाउट वाली बात ही नहीं है कि ये जो है वो प्लाज्मोडियम ही वजह है मलेरिया की। ओके फाइन, अब आगे चलते, अब इस थ्योरी को टेस्ट करने का टाइम है, थ्योरी को टेस्ट करने का टाइम, मिटा दूं इसको और स्टेप नंबर 5 की तरफ आइए। अब जब इसने अपनी ये थ्योरी पेश की, स्टेप नंबर 4 क्या था, थ्योरी जो इसने दी, जब इसने अपनी ये थ्योरी पेश की तो दुनिया में जितने दूसरे बायोलॉजिस्ट थे वो होशियार हो गए। उन्होंने बोला इसकी थ्योरी को चेक करना चाहिए, इसकी थ्योरी को चेक करना चाहिए, ये जो इसने थ्योरी दी है। तो दुनिया भर में मौजूद जो बायोलॉजिस्ट थे सब ने वही तजुर्बात किए जो उसने किए, चेक किया इसके एक्सपेरिमेंट्स को, और वो भी सही नतीजे पर पहुंचे बिल्कुल। तो इतना वर्क करने के बाद जब दुनिया के सारे बायोलॉजिस्ट भी एग्री हो गए तो इसी की ये थ्योरी को अब एक और अच्छा दर्जा मिल गया, किसका, साइंटिफिक लॉ का। साइंटिफिक लॉ का मतलब अब तो कोई डिनाई कर ही नहीं सकता ना, लॉ बन गया है। देखें ये भी क्या है, लॉ क्या है, statement, tested again and again, tested again and again, theory है ये थ्योरी। अब देखें कनेक्शन देखें, है ये थ्योरी ही जिसको बार बार जांचा गया है, टेस्ट किया गया है, और आखिर में इस थ्योरी को क्या लॉ का दर्जा दे दिया। पहले सिर्फ बात इस साइंटिस्ट तक थी, अब सारी साइंटिस्ट बरादरी ने इसको चेक कर लिया, अब शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है, अब इसको लॉ का दर्जा दे दिया गया, कोई चैलेंज ही नहीं कर सकता अब इसको कि ये गलत है। अब गौर करें, कनेक्शन देखें, लॉ क्या है, थ्योरी है, थ्योरी क्या है, हाइपोथेसिस है। हाइपोथेसिस किससे कायम हुआ, जो आपने ख्याल कायम किया था वो ऑब्जर्वेशन से। समझ आ गई बात? आपने ऑब्जर्वेशन की, ऑब्जर्वेशन के बेसिस के ऊपर आपने हाइपोथेसिस कायम किया, एक दूसरा तीसरा, रिफाइन करते गए हाइपोथेसिस को, और उसके बाद फिर अपने हाइपोथेसिस को चेक करने के लिए आपने एक्सपेरिमेंट्स किए, एक एक्सपेरिमेंट किया, दो किए, सही हो गया। उसके बाद फिर आपने अपने तौर पर हर तरह से मुतमईन होने के लिए कई कई जगह जा जा के तजुर्बात किए इस चीज़ को देख के, और सब जगह आपको यही नज़र आया कि प्लाज्मोडियम ही सब जगहों पर मौजूद था इस बीमारी के पीछे। तब आपने क्या कहा? थ्योरी दी। अब साइंटिस्ट बरादरी ने जब कहा ना कि किसी ने थ्योरी दी है तो वो एक्टिव हो गए, होशियार हो गए, क्योंकि कोई थ्योरी ऐसे ही नहीं देता, वो बहुत तहकीक के बाद, तजुर्बात के बाद कोई चीज़ साबित होती है फिर थ्योरी देता है। लेकिन साइंस बरादरी बोल रही है आपके इस हाइपोथेसिस को थ्योरी हम बाद में मानेंगे जब हम इसको खुद भी चेक करेंगे। सब ने चेक कर लिया और फाइनली ये थ्योरी इनकी सही साबित हुई, तो सब ने इसकी इस थ्योरी को साइंटिफिक लॉ का दर्जा दे दिया। तो समझ में आई बात? तो साइंटिफिक लॉ भी एक बात है, एक स्टेटमेंट है, एक बयान है किसी का। थ्योरी जो है वो भी एक स्टेटमेंट है, बयान है, बात है किसी की। हाइपोथेसिस भी किसी की कही हुई बात है। लेकिन तीनों के दर्जे देखें आप, इसके ऊपर इतना भरोसा नहीं किया जा सकता, ये गलत भी हो सकती है। इसके ऊपर थोड़ा भरोसा किया जा सकता है, आपकी ज़ात की हद तक ठीक है, आपने इसको ठीक ठाक चेक कर लिया, मुतमईन हो गए। लेकिन इसके ऊपर तो भाई 99% जो है वो आप भरोसा कर सकते हैं। 99% जब लॉ बन जाए कोई थ्योरी, क्योंकि सबने ही चेक कर लिया। लेकिन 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 कुछ लॉज ऐसे हैं, कुछ इस थ्योरीज ऐसी हैं जो कि लॉ बनी, साल हा साल तक वो लॉ के दर्जे पर रही, लेकिन कुछ कमी रह गई थी जी। तभी तो मैंने 99% का, अब आप भी सोच रहे होंगे इतना चेक हो गया अब तो बात ख़त्म हो जानी चाहिए ना बाबा, इतनी जल्दी नहीं, क्योंकि तजुर्बात में ये बात आई है कि बहुत सारी थ्योरीज जो साल हा साल से उसको लॉ का दर्जा मिला हुआ था वो आगे जाके गलत साबित हो गई। क्या कहा मैंने? वो गलत साबित हो गई। समझ आ गई बात आप लोगों को? तो ये था क्या SCIENTIFIC METHOD। मसला क्या था, फिनोमिना क्या था? लोग बीमार हो रहे हैं, टेम्परेचर हो रहा है, तबीयत ख़राब हो रही है और मरे जा रहे हैं। सारी दवाएं इस्तेमाल कर ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन हल निकल ही नहीं रहा। तो ये फिनोमिना का हल SCIENTIFIC METHOD ने बोला भाई स्टेप नंबर 1 पे अमल करो, ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन के बाद इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो और हाइपोथेसिस कायम करो। अपने हाइपोथेसिस को थोड़ा रिफाइन करो और मज़ीद 2-3 हाइपोथेसिस कायम करो, अच्छे से अच्छा ख्याल पेश करो, फिर एक्सपेरिमेंट्स करो नंबर 3 के ऊपर। तजुर्बात से अगर हाइपोथेसिस सही हो जाए तो फिर उसके बाद आपकी ये हाइपोथेसिस जो है वो थ्योरी बन गई, और थ्योरी के बाद जब सबने चेक कर लिया तो फिर क्या होगा, ये साइंटिफिक लॉ बन जाएगा। अब सब मिलके इसका हल जो है वो निकाल लेंगे। और बाद में यही हुआ कि उस प्लाज्मोडियम को लिया गया, उसको चेक किया गया, उस पर वर्कआउट किया गया और आखिर में उसकी मेडिसिन मलेरिया की बना ली गई। और आज दुनिया में मलेरिया ऐसी बीमारी है जैसे किसी को नज़ला खांसी हो जाता है। 200-300 साल पहले भाई मलेरिया ऐसी थी जिसको इसको हो जाता तो लोग बोलते थे बस ये तो गया, क्योंकि इलाज ही नहीं था। इलाज ढूंढा, SCIENTIFIC METHOD के स्टेप्स पे अमल करते हुए, ठीक है भाई। बाकी आपके इस मैट्रिक मैथ्स के अंदर जो है वो न्यूटन की कार्पस्कुलर थ्योरी दी हुई है, वेव थ्योरी ऑफ लाइट दी हुई है, पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट दी हुई है, और अल्बर्ट आइंस्टाइन की क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट भी दी हुई है, डुअल नेचर वाली। बड़े बच्चों को तो पता होगा, लेकिन अभी मैं फ़िलहाल ये आपको नहीं समझा सकता क्योंकि मैं ये सब कुछ पढ़ा रहा हूँ ये बात ध्यान में रख के कि आप मैट्रिक के अभी छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से बच्चे हैं। आगे चल के फिर आइंस्टाइन को भी देखेंगे, न्यूटन को भी देखेंगे, मैक्सवेल को भी देखेंगे, क्वांटम फिजिक्स को भी देखेंगे इंशाल्लाह सब कुछ। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। No like, no subscribe, only share.